मेरट के थाना कोत्वाली भ्रमपुरी शेत्र के मोहला भगवतपुर की रहनी वाली पिड़त महिलानी भाजबा पार्शन पर जमीन कबजाने का आरोप लगाया है एसेसपी से की शिकायत पिड़िता अनसूतित जाती की महिला है तथा पिड़िता का चार सुगज आवासी भूमी मोहला भगवतपुरा थाना भ्रमपुरी मेरट मेस्तित है जिसका राज़स्व अभी लेखो में नमबर पुर्व 142 पश्चात नमबर 146 में आराजी तहती लगभग 400 वर्ग गज है वाड नमबर 3 के पारशन अरुन मंचल के द्वारा पुर्व में पिड़िता को लगभग 183 वर्ग गज भूमी पर कबजा कर लिया था जिसकी शिकायत पुर्व में पिड़िता की द्वार अभजिलाधिकारी सदर मेरट फान्य उचादिकारियों से की गई थी तदकाली नुब जिलाधिकारी सदर त्वारा आवश्यक कारवाई करते वे तथा समस्त कागजातों का आवश्यक मॉल्यांकन क्या गया और कात्रवाई करने का दिला सर्द्या गया किंतु आज तक कोई कात्रवाई नहीं की गए सेश भूमी पर पिडिता कवजिदार है दिनांक 3.2024 को समय करी बाठ बजे पिडिता के पती अपनी आवासी भूमी की तरफ गए तो देखा कि अरुन मंचल ने अपनी साथियों के साथ महला मागवत पुरा थाना प्रमपूरी मेरट में पिडिता के प्लॉट की दिवार तोड कर वा उस पर रैम को बना कर जवर्दस्ती 3 और 4 पहियों के छेले वाई रिक्षा खड़े करवा दिये और उनसे किराय वसूल करने लगे पिडिता के पती ने जब इस बात का विरोध किया तो पिडिता के पती को जान से मारने की धमकी देने लगे और पिडिता के पती ने मौके पर थाना प्रमपूरी पोलिस को बला लिया थाना ब्रहंपुरी पोलिस द्वारा पिडिता के प्लॉट को खाली करा दिया गया किन्तू पिडिता के पती जब आज सुभाब ने प्लॉट की चार दिवारी कराने के लिए पंखे तो अरुन मंचल के द्वारा चार दिवारी करने के लिए 5 लाग की दिवार करने पर जान से मारने की धमकी भी दिगई अरुन मंचल के द्वारा पिड़िता की प्लॉट पर काम नहीं करने दिया जा रहा है अरुन मंचल कहता है कि मैं BJP पार्टी का पार्शद हूँ और हमारी सरकार है पिलोट किसके नाम है पिलोट में हमारे सासुर जी असुक कबाड़ी के नाम पर है उन्होंने हमारे नाम पर वसियत चर दिये बेनामा है पिलोट का है कबली आप अपनो दो चंदोजा साथ में इसकी थाने में शिकायद किया आपने थाने में किया है पुलिस ने आकर हमारे उ आचा जैंड एलेगे